दोस्तों, बहुत सारे अभी भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के ऐसे लाभार्थी हैं जिनके खाते में प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना का लाभ अभी तक नहीं मिल रहा है। उन्होंने अपना फॉर्म तो भर दिया है, बट अभी तक उनको किसी भी प्रकार का कोई लाभ नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों, उसके लिए गवर्नमेंट ने अपनी वेबसाइट में एक नया सिस्टम लॉन्च किया है, जिससे आप अपना घर बैठे ऑनलाइन कंप्लेन दर्ज कर सकते हैं और आप अपने समस्या का समाधान घर बैठे पा सकते हैं और आपके खाते में भी आपका अनुदान जो है वो आना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आपको कैसे और क्या करना है, जिससे कि आपका प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना का पैसा आपके खाते में आना स्टार्ट हो जाए। तो दोस्तों, वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों, वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। तो आइए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और दोस्तों ओपन करने के बाद से यहाँ पे आपको गूगल में टाइप कर देना है pmkisan.gov.in। तो दोस्तों यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ pmkisan.gov.in। दोस्तों इतना टाइप करने के बाद से आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। दोस्तों ये pm Kisan प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना का official website है। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप डायरेक्ट वहां से भी ओपन कर सकते हैं, वहां से भी ओपन करके डायरेक्ट इस पेज पे आ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सबसे पहला वाला लिंक मिल रहा है आपको pmkisan.gov.in, आपको इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद से आपको कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे जब आप आएंगे तो यहाँ पे आपको एक नया ऑप्शन दिख रहा है हेल्प डेस्क। तो दोस्तों आपको हेल्प डेस्क पे क्लिक कर देना है। दोस्तों हेल्प डेस्क पे क्लिक करने के बाद से आपको यहाँ पे थोड़ा सा जूम मैं कर देता हूँ और जूम करने के बाद से दोस्तों यहाँ पे जो भी लाभार्थी जिनके खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं, किसी कारणवश उनका पेंडिंग है, तो दोस्तों उनका या तो आप आधार नंबर यहाँ पे टाइप करके गेट डाटा पे क्लिक कर सकते हैं, या तो आप उनका खाता संख्या यहाँ पे टाइप करके गेट डाटा पे क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो दोस्तों आप मोबाइल नंबर पे क्लिक करके गेट डाटा पे क्लिक कर सकते हैं। तो वही दोस्तों मैं आधार नंबर यहाँ पे पहले टाइप कर देता हूँ और टाइप करने के बाद से दोस्तों गेट डाटा पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों आधार संख्या डालने के बाद से गेट डाटा पे क्लिक करने के बाद से आप ये देख सकते हैं ये इस टाइप का आपको पेज ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे पेज ओपन हो जाने के बाद से आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा डिटेल्स आपका ओपन हो जाएगा और यहाँ पे दोस्तों किस कारणवश आपका हुआ है आपको एक बार बस वो देख लेना है। अब दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको जैसा कि दोस्तों मैं आपको एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ, मैं ये जो अकाउंट ओपन किया हूँ ये ऑलरेडी सब कुछ इसका सही है, मैं आपको सिर्फ उदाहरण के तौर पर ये बता रहा हूँ। तो दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ पे ग्रीवेंस टाइप आपको दिख रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे ग्रीवेंस टाइप के आगे इस पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद से आपका जो जो आपका पैसा नहीं आ रहा है वो किस कारणवश नहीं आ रहा है। अगर आपके खाते में कोई प्रॉब्लम है तो आपको पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। और दोस्तों अगर यहाँ पे online application is pending for approval, बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर मेरे में बता रहा है पेंडिंग अप्रूवल, तो दोस्तों अगर आपको पेंडिंग अप्रूवल का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं, इंस्टॉलमेंट नॉट रिसीव। अगर किसी भी प्रकार से अगर आपका सब कुछ सही है और आपके खाते में अगर पैसे नहीं आ रहे हैं तो आपको तीसरा वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है ट्रांजैक्शन फेल्ड। अगर आपका जो ट्रांजैक्शन जो नीचे अमाउंट आपको दिखाता है, मैं आपको बता देता हूँ कहाँ पे। जैसे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे फर्स्ट इंस्टॉलमेंट यहाँ पे अकाउंट में आ गया है, यहाँ पे अकाउंट नंबर, क्रेडिट डेट यहाँ पे सब कुछ दिखा रहा है। मगर अगर आपके में नहीं आया है, यहाँ पे फेल्ड दिखाता है, तो उस केस में दोस्तों यहाँ पे आपको ट्रांजैक्शन फेल्ड पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से दोस्तों दिया हुआ है प्रॉब्लम इन आधार करेक्शन। अगर आपका आधार डाटा से कोई प्रॉब्लम है, उसके वजह से अगर आपका पैसा नहीं आ रहा है तो दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से दोस्तों एक दिया हुआ है correct gender is not showing. अगर जेंडर के वजह से अगर आपका डिटेल मैच ना होने के कारण अगर आपके खाते में पैसे नहीं आ रहे हैं तो दोस्तों आपको ये लास्ट वाला ऑप्शन चयन कर लेना है। दोस्तों जो भी आपको ऑप्शन चयन करना है आप उसको चयन कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पे लिख रहा है पेंडिंग फॉर अप्रूवल या account number is not correct. तो दोस्तों आपको जो भी प्रॉब्लम है आप किसी एक प्रॉब्लम को सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद से आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको 500 वर्ड में आपको यहाँ पे एक आपको शुद्ध हिंदी में या इंग्लिश में जिस चीज़ में आपको कंफर्टेबल हो, जैसे आप एक कॉपी पे लिखते हैं, आपको यहाँ पे एक छोटा सा आपको मैटर लिख देना है। सर मेरा जो ये रजिस्ट्रेशन है मैंने इस डेट में किया था और ये मेरा वर्तमान खाता संख्या है जिसका एफसी कोड ये है और सर मेरे खाते में अभी तक ये पैसे नहीं आ रहे हैं, तो श्रीमान से निवेदन है कि हमारे खाते में पैसे दिलाने का कष्ट करें। छोटा सा आपको ये चिट्ठी इसमें टाइप कर देना है और टाइप करने के बाद से दोस्तों आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आप सबमिट बटन पे जो ही क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस लिख के आ जाएगा, your grievance has been registered and forward to concern officer. तो दोस्तों जो भी आपके ब्लॉक का अधिकारी होगा जो इस इस मैटर को देख रहा है उसके पास एक ऑनलाइन वहां पे उनके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा कि ये पर्सन है, ये लाभार्थी हैं जिनके में ये प्रॉब्लम चल रहा है जिसकी वजह से इनको पैसे नहीं मिल रहे हैं, तो इनका समाधान कराने की कृपा करें। तो वो अधिकारी अपने नीचे कर्मचारी को आपके यहाँ भेजेंगे और जो भी आपका समस्या होगा उसका समाधान कराएंगे और आपके खाते में पैसे आने स्टार्ट हो जाएंगे। तो दोस्तों ऐसे आप भी अपना घर बैठे अपना कंप्लेन कर सकते हैं और अपने खाते में पैसे मंगवा सकते हैं और अपना जो भी प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन पा सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और दोस्तों आपके मन में कोई भी सवाल हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, हम आपकी पूरी मदद करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।